हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टडी पॉइंट्स पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जीके के मोस्ट इम्पोर्टेंट थर्टी क्वेश्चन को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपके आने वाले एग्जाम की दृष्टि से ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहाँ स्थित है? Option A Mandla, option B Mandu, option C Jabalpur, option D Gwalior. Maharani Lakshmibai की समाधि ग्वालियर में स्थित है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा ग्वालियर। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, सांची स्तूप का निर्माण किसने कराया था? Option A Chandragupta, option B Gautam Buddha, option C Mahavir, option D Ashoka. Sanchi स्तूप का निर्माण अशोक ने कराया था। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा अशोक। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, श्रीहरिकोटा कहाँ स्थित है? Option A Maharashtra, option B Andhra Pradesh, option C Rajasthan, option D Orissa. Sriharikota Andhra Pradesh में स्थित है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा आंध्र प्रदेश। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, भारत की सिलिकॉन घाटी कहाँ स्थित है? Option A Hyderabad, option B Srinagar, option C Dehradun, option D Bengaluru. Bharat की सिलिकॉन घाटी बेंगलुरु में स्थित है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा बेंगलुरु। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? Option A Vivekananda, option B Ramakrishna Paramahamsa, option C M G Ranade, option D Keshav Chandra Sen. Ramakrishna Mission की स्थापना विवेकानंद ने की थी। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा विवेकानंद। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, श्री अरबिंदो आश्रम कहाँ स्थित है? Option A Tamil Nadu, option B Karnataka, option C Rameswaram, option D Pondicherry. Shri Aurobindo Ashram Pondicherry में स्थित है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा पांडिचेरी। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, उज्जैन का प्राचीन काल में क्या नाम था? Option A Takshashila, option B Avantika, option C Indraprastha, option D उपयुक्त में से कोई नहीं। उज्जैन का प्राचीन काल में नाम अवंतिका था। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अवंतिका। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, सांची का महान स्तूप कहाँ स्थित है? Option A Uttar Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Arunachal Pradesh, option D Andhra Pradesh. Sanchi का महान स्तूप मध्य प्रदेश में स्थित है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा मध्य प्रदेश। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, आगरा में स्थित लाल किला किसने बनवाया था? Option A Akbar, option B Jahangir, option C Shahjahan, option D Aurangzeb. Agra में स्थित लाल किला अकबर ने बनवाया था, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अकबर। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, सांची स्तूप का निर्माण करने वाले मौर्य राजा कौन थे? Option A Dasharath, option B Chandragupta Maurya, option C Bindusara, option D Ashoka. Sanchi स्तूप का निर्माण करने वाले मौर्य राजा अशोक थे, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा अशोक। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, हौज खास किसने बनवाया था? Option A Balban, option B Alauddin Khilji, option C Muhammad Tughlaq, option D Firoz Shah Tughlaq. Hauz Khas Alauddin Khilji ने बनवाया था, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, जयपुर में स्थित हवा महल का निर्माण किसने कराया था? ऑप्शन ए महाराजा जयसिंह प्रथम, ऑप्शन बी महाराजा जयसिंह द्वितीय, option C Maharaj Madhav Singh, option D Maharaja Pratap Singh. Jaipur में स्थित हवा महल का निर्माण महाराजा प्रताप सिंह ने करवाया था, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा महाराजा प्रताप सिंह। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, फतेहपुर सीकरी किस राज्य में स्थित है? Option A Uttar Pradesh, option B Gujarat, option C Rajasthan, option D Madhya Pradesh. Fatehpur Sikri Uttar Pradesh राज्य में स्थित है, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा उत्तर प्रदेश। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? Option A Surendranath Banerjee, option B Rabindranath Tagore, option C Dadabhai Naoroji, option D Debendranath Tagore. Shanti Niketan की स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध एलिफेंटा गुफाएं कहाँ स्थित हैं? ऑप्शन ए नासिक के समीप, ऑप्शन बी मुंबई के समीप, ऑप्शन सी हैदराबाद के समीप, ऑप्शन डी गोवा में। प्रसिद्ध एलिफेंटा गुफाएं मुंबई के समीप स्थित हैं, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा मुंबई के समीप। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, पुष्कर झील कहाँ स्थित है? Option A Rajasthan, option B Uttar Pradesh, option C Punjab, option D Jammu Kashmir. Pushkar झील राजस्थान राज्य में स्थित है, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा राजस्थान। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, कुतुब मीनार का निर्माण किस शासक ने पूरा कराया था? Option A Qutubuddin Aibak, option B Iltutmish, option C Alauddin Khilji, option D Firoz Shah Tughlaq. Qutub Minar का निर्माण इल्तुतमिश शासक ने पूरा कराया था। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा इल्तुतमिश। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, भारत का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? Option A Kodagu, option B Ooty, option C Morang, option D Kausani. Bharat का स्विट्जरलैंड कौसानी को कहा जाता है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा कौसानी। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, कार्बेट नेशनल पार्क किस जिले में स्थित है? Option A Nainital, option B Chamoli, option C Almora, option D Haridwar. Corbett national park Nainital जिले में स्थित है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा नैनीताल। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, कृष्ण राज सागर कहाँ पर स्थित है? Option A Udaipur, option B Kota, option C Hyderabad, option D Mysore. Krishna Raj Sagar Mysore में स्थित है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा मैसूर। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, सारनाथ में किस सम्राट का स्तंभ है? Option A Akbar, option B Ashoka, option C Sher Shah, option D Jahangir. Sarnath में अशोक का स्तंभ है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अशोक। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, अमरनाथ गुफा कहाँ स्थित है? Option A Jammu Kashmir, option B Himachal Pradesh, option C Tibet, option D Uttarakhand. Amarnath गुफा जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जम्मू कश्मीर। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, स्टैचू ऑफ यूनिटी का संबंध किससे है? Option A Sardar Vallabh Bhai Patel, option B Jawaharlal Nehru, option C Deendayal Upadhyay, option D B R Ambedkar. Statue of unity का संबंध सरदार वल्लभ भाई पटेल से है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। इसके बाद हमारा अगला question, national museum of natural history Bharat में कहाँ स्थित है? Option A Pune, option B New Delhi, option C Chennai, option D Lucknow. National museum of natural history Bharat में नई दिल्ली में स्थित है। तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा नई दिल्ली। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट कहाँ स्थित है? Option A Bharat, option B Nepal, option C चीन, option D Tibet. Mount Everest Nepal में स्थित है, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा नेपाल। इसके बाद हमारा अगला question, leaning tower of Pisa कहाँ स्थित है? Option A Italy, option B France, option C Germany, option D Spain. Leaning tower of Pisa Italy में स्थित है, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा इटली। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, तक्षशिला किस देश में स्थित है? Option A Bharat, option B Pakistan, option C Iran, option D Iraq. Takshashila Pakistan देश में स्थित है, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पाकिस्तान। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, वेलिंग वॉल कहाँ स्थित है? Option A Jerusalem, option B New York, option C Mecca, option D Medina. Wailing Wall Jerusalem में वेलिंग वॉल वेलिंग वॉल जेरूसलम में स्थित है, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जेरूसलम। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, पीसा की मीनार किस देश में स्थित है? Option A Spain, option B Italy, option C France, option D Persia. Pisa की मीनार इटली देश में स्थित है, तो हमारा राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा इटली। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन, पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? Option A काठमांडू, option B मदुरै, option C बोरोबुदूर, option D कोलंबो। तो दोस्तों इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताना कि इसका राइट आंसर क्या होगा। पशुपतिनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? काठमांडू में, मदुरै में, बोरोबुदूर में या फिर कोलंबो में? तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।